Twin flame जीवन में क्यों आते हैं? आज की वीडियो इसी टॉपिक पर है। ट्विन फ्लेम अपनी मर्ज़ी से हमारी लाइफ में नहीं आते हैं, आपने उनको बुलाया होता है। जब आप जीवन में बहुत बुरी तरह से फंस जाते हैं, जब जीवन में एक ऐसा मोड़ आता है जहां आप दुनिया को, रिश्तों को देख देख कर थक जाते हैं, सब कुछ व्यर्थ लगने लगता है, कुछ भी समझ में नहीं आता है, जो भी आपके जीवन में आता है वो अपना स्वार्थ निकाल कर चला जाता है, जो भी मिलता है वो ही दुख देकर चला जाता है, धोखा देता है। आप तो अपनी तरफ से ईमानदार होते हैं, हर बार आप सच्चा प्यार करते हैं अपनी तरफ से, लेकिन फिर भी आपको हमेशा धोखा ही मिलता है। जो भी आता है वो आपको समझ ही नहीं पाता है और बार-बार आपके मन में यही आता है कि जब आपने किसी का बुरा नहीं किया है तो फिर आपके साथ ऐसा क्यों हो रहा है, किस बात की सज़ा आपको मिल रही है। आप बार-बार ईश्वर को पुकारते हैं, जवाब मांगते हैं कि क्यों सब कुछ होते हुए भी आप अधूरा महसूस करते हैं, या क्यों आपके पास कुछ नहीं है, क्यों आप खाली हाथ हैं, क्यों इतना तड़पना होता है आपको, किस बात की सज़ा मिल रही है आपको। और जब ऐसा होता है तो आप एक सच्चा प्रेम तलाशने लगते हैं, आप एक ऐसे साथी की चाह करने लगते हैं जो आपको समझे, प्यार करे आपको। और उस समय आप अपनी अंतरात्मा या ईश्वर को या किसी भी शक्ति को बार-बार पुकारते रहते हैं और आपकी पुकार में इतनी व्याकुलता होती है कि वो व्याकुलता ईश्वर तक या यूनिवर्स तक और आपकी अंतरात्मा तक पहुंच जाती है। और जिस साथी की तस्वीर आपके दिमाग में थी वो साथी की तस्वीर साकार होने लग जाती है। ऐसे लोगों के जीवन में ही ट्विन फ्लेम पार्टनर आते हैं और जैसे ही आपके पार्टनर आपके जीवन में आते हैं, आपके सारे सवालों के जवाब आपको मिलने लग जाते हैं। ट्विन पार्टनर के आने से ही आपकी अधूरी आत्मा पूरी हो जाती है। लेकिन दोनों में से एक ट्विन फ्लेम जागृत नहीं होता है और दूसरा जागृत होता है। और जो जागृत नहीं होता है वो अपने साथी से बातें छुपाता है, सीक्रेट्स रखता है। वो प्यार तो बहुत करता है लेकिन साथी छुपाने की कोशिश करता है, क्लैरिटी नहीं देता है। लेकिन फिर भी दूसरे साथी को पता चल ही जाता है, क्योंकि दोनों की आत्मा तो एक ही है।
ये एक दूसरे को जागृत करने के लिए ही मिलते हैं। इनका उद्देश्य रोमांस करना, बच्चे पैदा करना, घूमना फिरना, ये सब नहीं होता है, बल्कि ये इस मकसद से आते हैं कि अपने साथी को ऐसी दर्द भरी कंडीशन से बाहर निकाल लें जिसमें उनका ट्विन बुरी तरह से फंस चुका है। इनका मकसद अपने साथी को अंधेरे से बाहर निकालना होता है, खुद की पहचान कराना होता है, क्योंकि ट्विन पार्टनर्स जो होते हैं वो ये नहीं चाहते कि उनकी एक आत्मा अंधेरे के भंवर में फंसी रहे। वो अपनी आत्मा को निकालने के लिए आते हैं, उनको लाइफ पर्पस के लिए जागृत करने के लिए आते हैं। और जो जागृत ट्विन होता है इनमें से, वो बहुत ही दयालु होता है, बहुत सेंसिटिव, इमोशनल होता है। उनका साथी भले ही उन्हें हर्ट करे, दुख दे, चाहे इग्नोर करे, चाहे बात ना करे, लेकिन फिर भी जो जागृत ट्विन होता है वो अपना निस्वार्थ प्रेम अपने साथी को देने से पीछे नहीं हटता है। जागृत ट्विन अनकंडीशनल लव देते ही रहते हैं, क्योंकि उनका प्यार आत्मा से जुड़ा हुआ होता है। वो आत्मा से एक दूसरे को फील कर लेते हैं और यही ट्रू लव होता है, यही अनकंडीशनल प्यार होता है जो शिव शक्ति और राधा कृष्ण की तरह होता है। तो इसीलिए ट्विन फ्लेम जीवन में आते हैं, क्योंकि उन्हें आप ही ने बुलाया होता है, आप ही ने उनको अपनी तरफ खींचा होता है, वरना तो वो अपने जीवन में ऐसे ही कहीं किसी भी मोड़ पर जीवन में फंसे हुए होते। ठीक है, और आपने उन्हें बुलाया है, इसीलिए वो आपके जीवन में आते हैं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट कीजिए।